Hello friends, welcome to easy study. आज हम पढ़ेंगे मार्च मंथ के इम्पॉर्टेंट डेज एंड डेट्स। इससे पहले मैं दो वीडियो बना चुकी हूँ जनवरी एंड फरवरी मंथ के इम्पॉर्टेंट डेज। अगर आपने नहीं देखी है तो वो आपको इजी स्टडी चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, तो आप उसको वहाँ से देख सकते हैं। और अगर कुछ भी आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं सारे डेट्स को आपके सामने एक बार रीड कर देती हूँ, उसमें से आपको जो समझ में आ रहा है तो आप वहीं से याद कर लो, एंड then मैं ट्रिक का हेल्प लूँगी, ठीक है। तो फर्स्ट मार्च, फर्स्ट मार्च को हम मनाते हैं zero discrimination day and world civil defence day. And third March को हम सेलिब्रेट करते हैं world world wild life day. Fourth March national safety day. Eighth March international women's day. Tenth March C I S F rising day. And C I S F का फुल फॉर्म आप जानते होंगे, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, ठीक है। Then fifteen March world consumer right day, sixteen March national immunisation and vaccination day, eighteenth March global recycling day, twentieth March world sparrow day and also international day of happiness, twenty twenty one March international day of forest, twenty two March world world water water day, twenty three, twenty third March world meteorological day, twenty fourth March world tuberculosis day and thirtieth March international day of zero waste. So friends, ये कुछ हमारे इंपॉर्टेंट डेज़ हैं। इसके अलावा भी मार्च मंथ में बहुत सारे, बहुत सारे, बहुत सारे डेज़ हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, बट अगर आप सारे पढ़ने जाओगे तो भूल जाओगे और आपको एट लास्ट कुछ भी याद नहीं रहेगा, है ना। तो इंपॉर्टेंट डेज़ ये सारे हैं, उसको मैं लाई हूँ। और हाँ, जैसे कि ट्वेंटी टू मार्च को हम बिहार दिवस, बिहार दिवस ही मनाते हैं ना, तो जो मैं स्टेट के फाउंडेशन डे है उसको मैंने अलग वीडियो में कवर किया है, वो भी आपको मेरे प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, तो उसको आप वहाँ से देखना। मैं मिक्स नहीं की हूँ, मैंने क्या किया है कि सारे स्टेट्स के अलग अलग कर दिए हैं, तो वहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है। तो ताकि मैं वीडियो को ज़्यादा क्लमजी ना करूँ इसलिए मैं उसको सेपरेट वीडियो बना दी हूँ, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, अब ट्रिक का हेल्प लेते हैं इसको याद करने के लिए। फ्रेंड्स, आप एक चीज़ नोटिस कर रहे हो कि मार्च मंथ में ना बहुत ज़्यादा नेचर का रोल है यहाँ पे, है ना। जैसे जैसे कि देख सकते हो आप वाइल्ड लाइफ, देन आपका ये रिसाइकलिंग, स्पैरो, फिर फॉरेस्ट, वाटर, मेट्रोलॉजिकल डे, फिर जीरो वेस्ट, तो सारे मतलब नेचर से रिलेटेड है कुछ कुछ, है ना। फिर वुमेंस भी तो वही है ना कि वो भी तो अगर वुमेंस नहीं रहेंगी तो फिर ये अर्थ का कोई वैल्यू नहीं है ना, क्योंकि वो ये वुमेंस तो जननी है सब चीज़ की, है ना, तो सब चीज़ की नहीं मतलब ह्यूमंस की, ठीक है। तो इसीलिए ना मार्च मंथ को आपको याद करना बहुत ईजी ही है, ठीक। और कुछ कुछ सब्सक्राइबर मेरे बोल रहे थे कि मैम इंटरनेशनल और नेशनल में मैं बहुत कंफ्यूज होता हूँ, मतलब कहीं कहीं वर्ल्ड आता है, कहीं कहीं इंटरनेशनल आता है। तो ये फ्रेंड्स आप इसको याद करते जाओगे ना तो आपको आपको समझ में आते जाएगा। और कुछ कुछ जो इंपॉर्टेंट है उसको मैं अलग से एक वीडियो बना दूँगी जिसमें कि आपको जो कि आपको याद करना है, ठीक है। तो वो मैं अलग से आपको वीडियो प्रोवाइड कर दूँगी, ठीक। तो अब हम आते हैं ट्रिक पे।
तो ट्रिक हमारी कुछ ऐसी है, मैं सारे सारे डेट में ट्रिक नहीं लगा। ओके तो स्टार्ट करते हैं। एक मार्च एक मार्च को आप रेट करो एक मैन से। एक मैन है जो कि ज़ीरो डिस्क्रिमिनेशन करता है, सारे सिविल का डिफेंस करता है। मतलब कि एक मैन है जो कि ज़ीरो डिस्क्रिमिनेशन करता है, कोई भेदभाव नहीं करता है, सभी आम नागरिक की सुरक्षा करता है, ठीक है। तो एक man, zero discrimination day and civil defence day, याद हो जाएगा। हम्म। फिर थर्ड मार्च, ओके, तो मार्च से याद आता है आपको दांडी मार्च, ऐसे याद करना क्योंकि दांडी मार्च भी आपका मार्च में हुआ था ना। कब से स्टार्ट हुआ था? ट्वेल्थ मार्च से स्टार्ट हुआ था। ये डेट को आपको याद रखना ही चाहिए क्योंकि ये बहुत फेमस था, ठीक। तो दांडी मार्च से क्या याद आता है आपको? गांधी जी। एंड गांधी जी के तीन बंदर थे, ठीक है, तीन बंदर थे। तो बंदरों से क्या याद आता है? वाइल्ड लाइफ, है ना। कुछ ऐसा रिलेट करना है आपको, अगर ऐसा कुछ रिलेट करोगे तो जल्दी याद रह जाएगा, है ना। अपने ब्रेन को पिक्चर्स दिखाओ, पिक्चर्स दिखाओ या फिर स्टोरी क्रिएट करो, विजुअलाइज करो, ठीक है। तो third March world wild life day. Then wild life तो हो गए, अब उनकी सुरक्षा भी तो करनी है ना। तो फोर्थ मार्च को हम लोग सेलिब्रेट कर लिए नेशनल सेफ्टी डे। अब यहाँ पे सेफ्टी डे है ना कि वाइल्ड लाइफ सेफ्टी डे, ठीक है। तो आप कंफ्यूज मत करना। तो लेकिन मैं याद कराने के लिए कर रही हूँ कि थर्ड मार्च को आपने वाइल्ड लाइफ डे मनाया, देन फोर्थ मार्च को आपने नेशनल सेफ्टी डे मना लिया, ठीक। And then come to eight March. Eight March को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं इंटरनेशनल वुमेंस डे, ये तो बहुत ही फेमस है, है ना। तो ये तो आपके घर की वुमेंस आपको भूलने नहीं देगी और आपको भूलना भी नहीं चाहिए, गर्ल्स हो चाहे बॉयज़ हो या फिर कोई भी हो, आपको इसको सेलिब्रेट करना चाहिए, है ना, क्योंकि वुमेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी के लिए, है ना। क्योंकि वुमेंस नहीं रहेंगी तो इस धरती पर ना मेल होंगे ना फीमेल, कोई नहीं होगा। इसलिए वुमेंस डे आप सेलिब्रेट करो अपनी मदर एंड सिस्टर्स को, या फिर कोई भी घर में फीमेल है तो उनको आप स्पेशल फील कराओ, है ना, ठीक है। Then tenth March, tenth March को है C I S F rising day. C I S F का फुल फॉर्म आप याद कर लो, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, ठीक है। Then fifteen March, fifteen March is our world consumer right day, ठीक है। Then sixteen March national immunisation और वैक्सीनेशन डे। आप सिक्सटीन मार्च को ऐसा याद कर सकते हो कि अब मैं सोलह साल की हो गई हूँ, मुझे कोई अब वैक्सीन की ज़रूरत नहीं है, मेरा इम्यून सिस्टम बहुत स्ट्रांग है, ऐसा भी बोल सकते हो, है ना। Then eighteen March global recycling day, ठीक है। तो देखो एटीन्थ, जैसे हम लोग एटीन्थ, एटीन साल के होते हैं तो हम हम लोग क्या मैच्योर हो जाते हैं ना, तो मैच्योर होते हैं तो हम लोग सोचने लगते हैं कि हाँ अब नहीं, ऐसे वेस्ट नहीं करना किसी चीज़ को, अब हमें रिसाइकिल करना है, रिसाइकिल, सब चीज़ रिसाइकिल करना स्टार्ट कर देते हैं ना, थोड़े मैच्योर हो जाते हैं। देन आते हैं twentieth March world sparrow day, and उसी दिन हम लोग मनाते हैं international day of happiness. Okay, sparrow, sparrow तो बहुत क्यूट सा होता है ना पक्षी, तो स्पैरो को आप स्पैरो को आप जब देखते हो तो आपको खुशी फील होता है ना, तो वैसे ही हम लोग स्पैरो को देखते हैं तो खुशी लगता, फी, खुशी फील होता है हमें। तो ट्वेंटी मार्च को हम लोग वर्ल्ड स्पैरो डे या फिर international day of happiness celebrate करते हैं। एंड गाइस अभी आप, अभी आप देख सकते हो साइड में मैं लगाई हुई ये एक छोटे से इमोजीज लगाई हूँ जो कि बहुत ही क्यूट दिख रहा है और जैसे स्माइल कर रहा है ये, वैसे ही आप हमेशा हंसते रहें और अपने आसपास के लोगों को भी हंसाते रहें, ठीक है।
क्योंकि इस दुनिया में ना बहुत टेंशन है। आपको क्या करना है कि बस हंसते रहना है। हंसते रहोगे तो आपके काम भी ईजिली सारे होते रहेंगे, ठीक है। आप खुश रहो, कुछ भी हो जाए लाइफ में, बस आपको खुश रहना है, ठीक है। Then come to twenty first, twenty first March. Twenty first March is international day of forest, ठीक है। फिर आते हैं बाईस मार्च। बाईस मार्च को वाटर, वर्ल्ड वाटर डे। अच्छा फ्रेंड, तो पानी का दिन मना लिया, फिर पानी, पानी अगर अच्छा है तो हमारा मौसम भी अच्छा, मौसम भी अच्छा रहेगा, है ना। तो पानी अच्छा, मौसम अच्छा, तो हमें टीबी नहीं होगा, अभी तो हमें टीबी नहीं हो सकता है ना। तो आ, पानी अच्छा, मौसम अच्छा, तो टीबी होने का कोई चांस नहीं है, ठीक है। तो थर्टीएथ मार्च को हमने मनाया international day of zero waste. देखो हमने रिसाइकिल कर लिया, इसी मा-, इसी मंथ में ना हमने रिसाइकिल किया है ना, तो जब हमने रिसाइकिल कर लिया तो हम, तो हम कुछ भी वेस्ट नहीं कर रहे हैं। तो international day of zero waste. So March month को याद करना ना बहुत डिफिकल्ट नहीं है, आप दो बार देखो आपको तुरंत याद हो जाएगा, है ना। अच्छा, आपको मैं एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। Sixteen March national immunisation vaccination day, है ना। तो ये क्यों सेलिब्रेट करते हैं फ्रेंड्स? क्योंकि इस दिन ही हमारा oral polio vaccination first time दिया गया था, जो कि 1995 में दिया गया था, ठीक है। तो ये इसीलिए ये मनाते हैं। एंड सबसे इम्पॉर्टेंट इस पूरे वीडियो में ये है कि थर्टीएथ मार्च, थर्टीएथ मार्च को जो है international day of zero waste, ये फर्स्ट टाइम स्टार्ट हुआ है थर्टी मार्च 2023 में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जा रहा है क्योंकि ये पहली बार, मतलब थर्ड, ट्वेंटी थर्ड में पहली बार इसको सेलिब्रेट किया गया था, तो एग्जाम में आने की चांसेस बढ़ जाती है, तो इसको आप ज़रूर याद करें। एंड तो ये थी हमारी ट्रिक वाली वीडियो। तो इसमें मैंने ट्रिक थोड़ा कम यूज़ किया है, बट आपको ये ईजिली याद हो जाएगा, ठीक है। ओके, तो इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you guys. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें, और कुछ भी डाउट होता है तो आप कमेंट करें। Thank you guys.